Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने employment चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और उसमें आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो employment का जस्ट उल्टा टॉपिक है जिसका नाम है unemployment. Unemployment का मतलब आप सभी बहुत अच्छी तरीके से जानते हो क्योंकि आपको आसपास unemployment बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है। Unemployment किसे कहते हैं गाइस? जो लोग काम करना चाहते हैं और उन्हें काम नहीं मिलता तो हम उसे क्या कहते हैं? Unemployment, राइट? वही चीज़ हमारी बुक में भी बताई गई है। क्या लिखा है बुक में? Unemployment refers to a situation. Unemployment वो सिचुएशन है, वो स्थिति है in which people are willing, जिसमें सबसे बड़ी बात एक आदमी लोग या लोग <laughs> आदमी लोग तो नहीं, पीपल मतलब लोग, आर विलिंग, विलिंग मतलब चाहते हैं, एबल और वो इस लायक भी है कि उन्हें काम मिल सकता है, विलिंग भी है, एबल भी है, मन, मन से चाहते भी हैं और वो लायक भी है काम करने के, at the existing wage rate, जो वेज रेट चल रहा है उस पे, but do not get work, but उन्हें काम नहीं मिल पाता तो उसे हम क्या कहते हैं? Unemployment कहते हैं। सो गाइस unemployment की डेफिनेशन बहुत आसान है। Refers to a situation in which people are willing, willing होना चाहिए, एबल होना चाहिए, at the existing wage rate, काम करने को तैयार है एग्जिस्टिंग वेज रेट पर, but do not get work, उसे हम unemployment कहते हैं, राइट। अब unemployment का डेटा हमारे देश में कहाँ से आता है? तो गाइस सबसे पहले आता है सेंसस से। सेंसस आप लोगों को पता है, जनगणना जो हर दस साल में करी जाती है, जिसमें सब लोगों की गिनती करी जाती है देश में, उस उससे हमें पता चल जाता है एक तो कितने लोग बेरोजगार हैं। दूसरा एन एस एस ओ, आज की डेट में आप सब इसका फुल फॉर्म, इसकी फुल फॉर्म जानते हो, that is national sample survey organisation, जो बेसिकली हर एक चीज़ पर सर्वे करती है और उसका डेटा पब्लिश करती है। थर्ड है गाइस हमारा directorate general of employment and training, यानी कि जिसकी शॉर्ट फॉर्म है D G E T, that is directorate directorate general of employment and training. ये बेसिकली employment का डेटा पब्लिश करते हैं कि कितने कौन से स्ट्रक्चर पे, कौन से सेक्टर में, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी सेक्टर में कितने लोग एम्प्लॉयड है, कितने unemployment अनएम्प्लॉयड है, तो वो सारा डेटा ये पब्लिश करते हैं, राइट। अब गाइस unemployment कितने टाइप की होती है? तो सबसे पहली जो unemployment है दैट इज डिसगाइज्ड unemployment. हम बहुत जगह पर ये वर्ड यूज करते हैं डिसगाइज्ड, बट डिसगाइज्ड unemployment होती क्या है?
सो गाइस, डिस्गाइज unemployment का मतलब होता है जहां पर काम दो बंदों से कराया जा सकता है बट वहां पर उससे ज़्यादा बंदे अगर लगे होते हैं तो उसे डिस्गाइज्ड unemployment कहते हैं। जैसे सपोज करो एक ज़मीन है और उसको हमें, उसमें सिर्फ हमें चार लोगों की नीड है, यानी कि इस ज़मीन पर काम करने के लिए हमें एक, दो, तीन, चार लोगों की नीड है और चार लोग जो प्रोडक्शन करते हैं वो सौ टन के करीब होता है फुली, लेकिन यहाँ पर काम कर रहे हैं आठ लोग और आठ लोग काम करके भी सिर्फ सौ टन प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो इसे हम डिस्गाइज्ड unemployment कहते हैं। ये जनरली हमें एग्रीकल्चर सेक्टर में देखने को मिलती है, जहाँ पर जितने लोग नीडेड होते हैं उससे ज़्यादा एक्चुअली उसमें लगे होते हैं, तो उसे हम डिस्गाइज्ड unemployment कहते हैं, क्योंकि हमें पता नहीं चल रहा कि ये जो चार एक्स्ट्रा लोग हैं इनसे कुछ भी प्रोडक्शन एक्स्ट्रा नहीं हो रहा है, क्योंकि ये चार लोग भी सौ टन गेहूं प्रोड्यूस करते हैं और आठ लोग भी सौ टन गेहूं प्रोड्यूस करते हैं, तो चार लोगों की जो मेहनत है वो हमें दिख नहीं रही है, प्रोडक्शन इंक्रीज नहीं हो रहा है, तो उसे डिस्गाइज्ड unemployment कहते हैं। सेकेंड होता है गाइस हमारा सीजनल unemployment. आप सभी को पता है इंडिया में हर एक सीजन आता है और जब कोई बंदा एक सीजन में काम करता है और दूसरे सीजन में अनएम्प्लॉयड रहता है तो उसे सीजनल unemployment कहते हैं। जैसे कि अभी विंटर्स का समय है तो विंटर्स में विंटर के क्लोथ का प्रोडक्शन हो रहा है, वही चीज़ें बिक रही हैं, तो काफ़ी लोग जो इस समय पर अनएम्प्लॉयड है, जिनका काम कूलर का था, जिनका काम एसी का था, तो that is called seasonal unemployment. ठीक है, हमें ये चीज़ एग्रीकल्चर सेक्टर में भी देखने को मिलती है। जैसे किसी की खेती अगर इस समय हुई है तो उन्हें नेक्स्ट टाइम दूसरे समय पर उन्हें क्या करना पड़ता है, वेट करना पड़ता है, घर में बैठना पड़ता है। That is also called seasonal unemployment. Third होती है गाइस हमारी ओपन unemployment. ओपन का मतलब है हर जगह आपको unemployment देखने को मिल जाती है, यानी कि जो लोग काम करना चाह रहे हैं और अगर उन्हें काम नहीं मिल रहा है तो वो अनएम्प्लॉयड हैं। ये जो चीज़ें थी ये हमें ढूंढने से मिलती है, ये हमें कहीं पर भी दिख जाती है। एक बंदा बैठा और वो काम करना चाहता है बट उसे अगर काम नहीं मिल रहा, that is called open unemployment. हमें पता चल रहा है कि वो बेरोजगार बैठा है। तो तीन टाइप की unemployment होती है, disguised, seasonal and open unemployment. ठीक है, अब इसके क्या कारण है गाइस? हमारे देश में बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से लोग बेरोजगार हैं। तो सबसे पहला है भाई इकोनॉमिक जो ग्रोथ है हमारी वो बड़ी स्लो है। हमारा देश बहुत तेजी से आगे नहीं बढ़ रहा, बड़ी धीमी गति से आगे बढ़ रहा है, जिसकी वजह से लोग तो वो जॉब्स चाहिए, पॉपुलेशन तो बढ़ी रही है, उस हिसाब से हमारे देश की जो ग्रोथ रेट है वो बहुत कम है। प्रोडक्शन यहाँ पर या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर यहाँ नहीं बढ़ रहा, देश में जो प्रोग्रेस होनी चाहिए वो नहीं हो रही, जिसकी वजह से ज़्यादातर लोग बेरोजगार रहते हैं। सेकंड रीज़न पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। सबसे बड़ा रीज़न गाइस हर एक चीज़ का, चाहे गरीबी का चाहे भुखमरी का, हर एक चीज़ का रीज़न पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। जिस तेज़ी से हमारे देश की पॉपुलेशन बढ़ रही है उस तेज़ी से कुछ और चीज़ें नहीं बढ़ रही मेनली, चाहे वो आप बोलो एजुकेशन सेक्टर बढ़े, कुछ बढ़े, कुछ नहीं बढ़ रहा, लेकिन पॉपुलेशन अपनी एक तेज रफ्तार अपना के चल रही है, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं, क्योंकि अब एक जॉब निकली है, एक जॉब के लिए अगर दस लोग आ रहे हैं अपना रिज्यूम लेके, तो भाई नौ लोगों को घर लौटना पड़ेगा। दैट इज कॉल्ड पॉपुलेशन की वजह से, क्योंकि हमारे देश में पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, उस तेज़ी से हमारे यहाँ पर चीज़ों की ग्रोथ नहीं हो रही है, तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। थर्ड है गाइज अंडर डेवलप्ड एग्रीकल्चर, यानी कि हमारे यहाँ पर हमारी ऑलमोस्ट जो आ, लोग हैं वो एग्रीकल्चर सेक्टर पर डिपेंड है, यानी कि हमारी ऑलमोस्ट पॉपुलेशन जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर पर डिपेंड है, लेकिन वो एग्रीकल्चर सेक्टर कैसा है, अंडर डेवलप्ड है, वहाँ पे हाईटेक मशीन्स वगैरह यूज़ नहीं हो रही है। और वहाँ पर जनरली हमें कौन सी Unemployment देखने को मिलती है, डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट। एक परिवार पूरा का पूरा खेती करने में लगा है, जबकि हमें पता है सिर्फ दो लोगों से वहाँ पे खेती हो सकती है, तो बाकी जो सदस्य जो वहाँ पे काम कर रहे हैं वो अनएम्प्लॉयड है। तो उसका एक कहीं ना कहीं रीज़न अंडर डेवलप्ड हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर है, क्योंकि वहाँ पे चीज़ों की फैसिलिटी, मशीन्स वगैरह नहीं अवेलेबल। फोर्थ है गाइस हमारा एजुकेशन सिस्टम डिफेक्टिव है। कैसे? हमें जो बारह साल तक पढ़ाया जाता है उसके बाद हमें जब जॉब करने पर हम निकलते हैं तो हमें पता चलता है वो तो कहीं यूज़ ही नहीं हो रहा है। तो कहीं ना कहीं हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें कमी है, जिसकी वजह से बारह साल पढ़ाई करने के बाद भी हम जॉब के लायक नहीं बन पाते हैं। हमें कोई ना कोई प्रोफेशनल कोर्स या फिर हायर स्टडी करनी पड़ती है। तो हमारा defective education system. Fifth, slow growth of industry. हमारे देश में जो ग्रोथ है इंडस्ट्रीज़ की वो बड़ी ही स्लो है, यानी कि इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर जो बढ़नी चाहिए वो नहीं बढ़ रही, जिसकी वजह से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो गया या जो भी हमारे इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर बननी चाहिए थी, जो लोगों को रोज़गार दे सकती थी वो नहीं है, जिसकी वजह से लोगों को बेरोज़गार रहना पड़ रहा है। उसके बाद सिक्स है guys decline of cottage and small industries. पहले कॉटेज एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज जो छोटी छोटी जगहों पर काम से लोगों को रोजगार मिल जाता था, अब वो कम हो गई है, जिसकी वजह से लोग बेरोजगार हो गए। छोटे छोटे, क्योंकि बड़ी जब एक कोई एक इंडस्ट्री आती है तो वो आने वाले मतलब उसके अंदर दस और इंडस्ट्रीज को ख़त्म कर डालती है, तो जिसकी वजह से लोग बेरोजगार हो जाते हैं। सेवेंथ है गाइस फॉल्टी प्लानिंग, यानी कि जो गवर्नमेंट ने प्लानिंग करी डिफरेंट डिफरेंट वो फेल हो गई, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट। आप लोगों को प्लानिंग फाइव ईयर प्लान के थ्रू पता ही चल रही है कि इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रही है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट सोचती है कि हमें employment देनी है या हमें ये जनरेट करना है, वो चीज़ नहीं हो पाती। तो गवर्नमेंट की प्लानिंग फेल होने की वजह से भी क्या हुआ, अनएम्प्लॉयमेंट आई है। इनएडिक्वेट employment प्लानिंग, यानी कि जो एक employment प्लानिंग गवर्नमेंट को करनी चाहिए कि कितने बच्चे पास होके निकलते हैं उनके लिए उतनी रोजगार के अवसर भी प्रदान होने चाहिए, तो वो चीज़ नहीं हो रही है। बहुत सारी योजनाएं लाई जाती है, वो चीज़ नहीं हो रही। That is also faulty planning, जिसमें गवर्नमेंट बहुत सारे प्रोग्राम्स लेके आती है, self employment programme, wage employment programme, वो भी इतने सक्सेसफुल नहीं हो पाते।
इसके बाद है लो कैपिटल फॉर्मेशन, यानी कि देश में जो कैपिटल फॉर्मेशन है गाइस वो बहुत ही कम है। यहाँ पे मशीन्स वगैरह वो बहुत कम है, मशीनों के बनने के लिए जो इंडस्ट्रीज होती है वो बहुत कम है, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है। अब इस अनएम्प्लॉयमेंट को हम कैसे दूर कर सकते हैं? तो जो जो कमियां आपने पढ़ी हैं उन्हीं कमियों को अगर आप ठीक कर दो, स्लो ग्रोथ है ना हमारी इकोनॉमी की, उसको तेज कर दो, अगर पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है उसको रोक दो, अंडर डेवलप्ड एग्रीकल्चर को डेवलप करने की कोशिश करो, डिफेक्टिव एजुकेशन सिस्टम को ठीक करो, प्लानिंग सही करो, तो आप देखोगे कि देश में हम लोग अनएम्प्लॉयमेंट को दूर कर सकते हैं। तो अगर हमारे बुक में बहुत सारी रेमेडीज़ दी गई है अनएम्प्लॉयमेंट को दूर करने की, तो वो रेमेडीज़ क्या हैं जो आपने यहाँ पे ये नाइन पॉइंट्स पढ़े हैं, इन्हीं को ठीक करना रेमेडीज़ है। तो जो चीज़ें हमने पढ़ी हैं अगर हम उनको ठीक कर देते हैं तो इट मीन्स अनएम्प्लॉयमेंट दूर करी जा सकती है। सो गाइज आई होप आपको ये टॉपिक समझ आया होगा जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आसान है। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना फॉर मोर न्यू वीडियोस, और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.